Aamir Khan की फिल्म Dangal में उनकी छोटी बेटी यानी जूनियर Babita का रोल निभाने वाली एक्ट्रेस suhani bhatnagar अब इस दुनिया में नहीं रही। इस खबर ने सभी को हैरान कर दिया है। लोग उन्हें Dangal Girl के नाम से जानते थे। सुहानी सिर्फ उन्नीस साल की थी और अपने करियर के इनिशियल स्टेज में थी। उन्होंने कई टेलीविजन एड्स में भी काम किया था। Dangal के बाद सुहानी के पास कई सारे फिल्मों के ऑफर्स आए थे, लेकिन उन्होंने एक्टिंग से ब्रेक लेने का फैसला कर लिया क्योंकि वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहती थी। कई इंटरव्यूज में सुहानी ने बताया कि पढ़ाई पूरी करने के बाद वो फिल्म इंडस्ट्री में वापस लौटेंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक suhani bhatnagar के पूरे शरीर में फ्लूइड जमा हो गया था। दरअसल कुछ समय पहले सुहानी का एक्सीडेंट हुआ था, जिससे उनके पैर में फ्रैक्चर हो गया था। ट्रीटमेंट के दौरान उन्होंने जो मेडिसिन ली वो उन्हें सूट नहीं करी, जिसका उनकी बॉडी पर साइड इफेक्ट होने लगा। इसी वजह से वो काफी टाइम से बीमार चल रही थी और आज उन्होंने दम तोड़ दिया। Rest in peace Suhani.